हेलो दोस्तों, नमस्कार, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग सेहतमंद और बहुत अच्छे होंगे। वेल, दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक ऐसा कॉम्बिनेशन शेयर करने जा रही हूँ हीना के साथ, जो कि आपके बालों को इतना खूबसूरत और इतना बढ़िया सा काला रंग देगा कि आप बस देखते ही रह जाओगे। तो देखना क्यों, इसे बना करके अप्लाई भी कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस रेमेडी को बनाना। रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे नींबू का इस्तेमाल करना है। फ्रेश लेमन जूस लेना है आपको और एक पूरा नींबू का रस आपको इसमें ऐड कर देना है। नींबू एक सिट्रस फ्रूट है, इसमें सिट्रिक यानी कि एसिडिक इसमें प्रॉपर्टीज़ होती है, साथ ही इसमें विटामिन सी और आयरन की डेफिशिएंसी भी पाई जाती है, जो कि हमारे स्कैल्प से जुड़ी समस्याओं को दूर करती है, हमारे बालों को नेचुरल तरीके से काला बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। नींबू का रस निकालने के बाद आपको यहाँ क्या करना है, इसे थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देना है और इसे साइड हम कर देते हैं यहाँ पे। दूसरी जो आपको यहाँ पे चीज़ लेनी है दोस्तों, वो है यहाँ पे आलू यानी कि पोटैटो, और इसे पील नहीं करना है, छिलके सहित इसे आपको ग्रेट करना है और इसका भी जूस निकालना है। आलू में आप सभी जानते हैं कि इसमें विटामिन सी पाया जाता है और आयरन की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है। आलू को जब हम ऐसे ही बाहर छोड़ देते हैं तो ये ऑक्सीडाइज होकर के ब्लैक हो जाती है, लेकिन आलू में स्टार्च जो होता है दोस्तों, वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है हमारे बालों के लिए। इसे अच्छे से ग्रेट करना है और इसका जूस निकाल के रेडी कर लेना है। आप चाहें तो इसे मिक्सी में पीस करके इसका जूस रेडी कर सकते हैं, लेकिन मुझे इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है क्योंकि ये बहुत बारीक है और बहुत आसानी से इसका जूस निकल आता है। आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिया है, अब इसका जूस निकालना है तो हम यहाँ पे वापस से नींबू के रस वाला बोल ले लेंगे, एक स्ट्रेनर ले लेंगे और चूँकि आलू काफ़ी ज़्यादा महीन है तो ये अच्छे से हाथों में नहीं आ पाएगी, इसलिए मैं इसे स्ट्रेन करके यानी कि छलनी से स्ट्रेन कर रही हूँ। तो अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे इस तरीके से, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमें यहाँ पे आलू का जूस मिल जाए।
अच्छे से जूस मिल गया है, दोनों को अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर देंगे, यानी कि नींबू के रस और आलू के रस को आपको आपस में अच्छे से मिक्स कर देना है। अब आपको दोस्तों इसमें ऐड करने हैं पाउडर्स। सबसे पहले आपको इसमें ऐड करना है जटामांसी पाउडर। प्रीमेच्योर ग्रे हेयर से परेशान है, उम्र से पहले आपके बाल सफ़ेद हो रहे हैं, तो आपको जटामांसी का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि प्रीमेच्योर ग्रे हेयर के लिए जटामांसी रामबाण तरीके से काम करती है। दोस्तों एक चम्मच आपको यहाँ पे जटामांसी पाउडर लेना है। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है हीना पाउडर। सिर्फ एक चम्मच हीना पाउडर आपको यहाँ पे ऐड करना है। हीना पाउडर यानी कि मेहंदी, जो कि तासीर में ठंडी होती है, गर्मियों में हमें ज़रूर इस्तेमाल में लाना चाहिए मेहंदी का, क्योंकि ये सिर्फ तासीर में ठंडी नहीं बल्कि बालों के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। बालों को एक नेचुरल कलर भी देती है, शाइन देती है और स्कैल्प को ठंडक पहुंचाती है, हेल्दी रखती है, बालों को काला करने में हेल्प करती है। जैसे कि मैंने आपको हमेशा बताया है कि जब भी आप हीना का इस्तेमाल किसी ऐसी चीज़ के साथ करते हैं जो कि उसके रंग को दबा दे, जो कि उसके रंग को काट दे, तो आपको हीना का कोई भी कलर नहीं मिलेगा, चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लीजिए। अगर आपको हीना का रेड और ऑरेंज कलर चाहिए, येलो कलर चाहिए, तो आप हीना को सिंगल इस्तेमाल में लाएं। लेकिन अगर आप अपने बालों को काला बनाना चाहते हैं तो हीना के साथ आप इनमें से किसी भी चीज़ का इस्तेमाल करेंगे, आपको हीना का कोई भी कलर नहीं मिलेगा। बस दोस्तों अब आपको क्या करना है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, इसका पेस्ट बना लीजिए। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे पैक हमारा बिल्कुल बढ़िया तरीके से अच्छी कंसिस्टेंसी में रेडी हो गया है। आपको इसे तुरंत अप्लाई नहीं करना है, आपको इसे कम से कम एक घंटे के लिए छोड़ना है। अगर आप ज़्यादा अमाउंट में बना रहे हैं तो आप इसे दो से तीन घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं, ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं, या फिर इसे कम अमाउंट में अगर आप बना रहे हैं, कम बालों में आपको अप्लाई करना है, या आपको इसे कम देर के लिए यानी कि थोड़ी देर के लिए अप्लाई करना है, तो भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपको लगा के दो से तीन घंटे छोड़ना है then wash करना है, ऐसा नहीं है दोस्तों। आप इसे थोड़ी देर में भी इसे वॉश कर सकते हैं, क्योंकि इसमें जो चीज़ें इस्तेमाल की हैं मैंने वो इतनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है कि बालों में लगने के बाद से इंस्टेंट ये काम करना शुरू कर देती हैं।
तो बस इसे आधे घंटे, एक घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि मेहंदी जो है वो अच्छे से सेट हो जाए इस पैक में। थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी में हो जाएगा पैक, क्योंकि मेहंदी जब थोड़ी देर के लिए हम छोड़ देते हैं तो वो क्या हो जाती है दोस्तों, सोक कर लेती है लिक्विड को। तो बस थोड़ी सी ये गाढ़ी हो जाएगी और उसके बाद आपको इसे अपने बालों में, स्कैल्प में लगा लेना है। लगाने के बाद आपको एक घंटे छोड़ना है, देन वॉश कर लेना है नॉर्मल पानी से। रात में सोने से पहले नारियल के तेल से अपने बालों की मसाज करें एंड नेक्स्ट मॉर्निंग किसी भी हर्बल या फिर माइल्ड शैम्पू से अपने हेयर को वॉश कर लें। हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करके देखिए, आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। आप इसे बार-बार लगाएंगे और दूसरे लोगों को भी बताएंगे। आशा करती हूँ दोस्तों आज की ये रेमेडी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ रेमेडी को लाइक कीजिएगा एंड वीडियो को शेयर कीजिएगा। इसी तरीके की नेचुरल रेमेडीज़ देखने के लिए मेरे चैनल यानी कि Royal Ruchi Channel को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए दोस्तों फिर से मिलते हैं एक अनदर न्यू रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।